So Indian coast guard exam के लिए वोकैब्स का लास्ट सेशन होने वाला है, क्योंकि अब इससे पहले मैंने वोकैब्स में antonyms, synonyms, one word substitution, idiom and phrases जो जो आ सकते थे एक्सपेक्टेड फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन एक्सपेक्टेड तो खैर वोकैब्स तो अनलिमिटेड है, बट एक प्रीवियस टाइम के क्वेश्चंस जो दिए हुए थे इनके मॉक वगैरह पे वो मैंने आपको करा दिए। अगर वो सेशंस ऐड नहीं किए, अगर देखे नहीं है, वॉच नहीं किए, तो उनके लिंक आई बटन पे देखने को मिल जाएंगे, जाके देख सकते हो और अपना स्कोर चेक कर सकते हो। बाकी वन सेकेंड फिफ्टी क्वेश्चंस होने वाले हैं। स्पेलिंग मिस्टेक्स, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक से दो से तीन टाइप से क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। एक तो आपका ये कि चारों मीनिंग एक तरह से दे दी जाएंगी। एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे यहाँ पे कैंसिल का दिया हुआ है, ठीक है, कैंसिलेशन वर्ड लिखा हुआ है, इसमें एक राइट है, बाकी सब रॉन्ग है, तो अगर आपको मीनिंग आता होगा तो राइट हो जाएगा। दूसरा क्या होता है टाइप, इसी में आपको वो भी देखने को मिल जाएगा प्रैक्टिस में। इसमें आपको चार मीनिंग दी जाती है, जिसमें आपको चार मीनिंग दी जाती हैं। चार मीनिंग में करना क्या होता है, जिसमें से तीन रॉन्ग होती हैं, एक राइट होती है, ठीक है, और कभी-कभी जस्ट इसी का अपोजिट हो जाता है, तो वो चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं। चलो कोई भी डाउट है आज कर लीजिएगा। फोर्टी क्वेश्चन है, आपसे एक से दो आज करूँगा, बाकी सब खुद आंसर बताता चलूँगा, आपको समझ में आ जाएगा, मीनिंग्स के आंसर्स भी आपको पता चलते चलेंगे। वीडियो को एंड तक देखना, कोई भी डाउट है तो जरूर कमेंट सेक्शन में आज कर लेना। अब यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है कैंसिलेशन। कैंसिल वर्ड आप सभी ने सुना होगा। कैंसिल मीन्स क्या होता है भाई, ट्रेन की टिकट कैंसिल कर दो, आज की तैयारी कैंसिल हो गई। कैंसिल मीन्स क्या होता है, बंद करना, मना करना, ख़त्म करना, जो भी आप बोलो वो, ठीक है, जो भी नहीं मतलब कैंसिल का मीनिंग उस मीनिंग में यहाँ पे साइनोनिम मेरा कहने का मतलब यहाँ पे है cancellation, C A N C E double L A T I O N, ठीक है, double L A T I O N, double L होता है तो इसमें देखो डबल ए नहीं है, ठीक है, डबल एल ए होता है इसमें भी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखो टी आई ओ एन होता है, ना कि एस आई ओ एन, तो ये भी यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। तो वन का right answer option number C हो जाएगा, cancellation, C A N C E double L A T I O N. Next question की ओर बढ़ते हैं, सेकेंड नंबर की ओर, मिसचीवियस, ठीक है, मिसचीवियस लाइक बच्चों के लिए बोल सकते हो, जो शरारती होते हैं, नटखट नटखट होते हैं, उन्हें मिसचीवियस वर्ड का वो यूज किया जाता है, ठीक है। मिसचीवियस का मीनिंग क्या होता है, मिसचीवियस का मैं यहाँ पे मीनिंग लिखता हूँ, मिसचीवियस जैसे बोला गया वैसे ही लिखता हूँ, M M I S C H I C H I E V O U S होता है, ठीक है, काफ़ी कंफ्यूजिंग मीनिंग होता है, M I S C H I E V O U S. मिला लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए लगता है मिल रहा है, M I S C H E I O C H I C H I E, नहीं यहाँ पे ये नहीं मिल रहा है, यहाँ पे ए नहीं हो रहा है, ये तो हटा ही दो, यहाँ पे आई का काम ही नहीं है, यहाँ पे आई है ही नहीं, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया, टू का right answer option number C. Next question, foreigner, easy question, यहाँ पे इजी क्वेश्चन आपको देखने को मिल गया। देखो होता है क्या, फॉरेनर एन ई आर होता है ना, तो ओ आर वाले तो आप हटा ही दो, हटा दो। फॉरेन वर्ड अगर आपको पता होगा, फॉरेन मतलब विदेशी, F O R E I G N, ठीक है, R E I G N, foreign, foreign से ही फॉरेनर बना है, फॉरेन से ही फॉरेनर बना है यहाँ पे, तो एन ई आर हो जाता है। फॉरेनर नॉर तो हो नहीं रहा है कि ओ आर ऐड करोगे आप, ओ आर का तो कहीं सवाल ही नहीं होता है, एन ए आर भी नहीं होगा, यहाँ पे आपका आएगा फॉरेनर। थर्ड का right answer option number A. Fourth number exhilarate करना। एक्सेलरेट का मतलब होता है किसी को खुश करना, एक्सेलरेट का मतलब होता है किसी को खुश करना। अब इसका जो मीनिंग होता है वो जैसे बोला जाता है वैसे एक्सहिलरेट, ठीक है, हिलरेट, तो ये E X H I L A R A T E, कौन सा ऑप्शन है? E X H I L E X H I L A R A L A होता है, एल आई नहीं होगा यहाँ पे ऑप्शन ए पे। E X H I L A R A T E, बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। आप सेकेंड और थर्ड भी पढ़ सकते हो, मतलब थर्ड एंड फोर्थ भी, बट राइट आंसर अपने को मिल गया तो बाकी फिर इग्नोर कर देना होता है। फिफ्थ नंबर की ओर यहाँ पे बढ़ते हैं, इनिमिटेबल। इनिमिटेबल, इनिमिटेबल का मतलब क्या होता है? अनुकरणीय। इनिमिटेबल का मतलब क्या होता है? अनुकरणीय। स्पेलिंग होती है I N I M I T A B L E, I N I, option A देखते हैं, I N I M I T A B L E, बिल्कुल सही, यहाँ पे पहला ही नंबर बिल्कुल सही मिल गया। और भी ऑप्शन हैं, आप देखना चाहो तो देख सकते हो, बट वो सारे के सारे सही नहीं है। तो फाइव का right answer option number A हो गया। इनिमिटेबल का मतलब होता है अनुकरणी, अनुकरणी, इनिमिटेबल का मतलब होता है अनुकरणी, ऐसे आप लिख सकते हो। ओके, आगे बढ़ते हैं। स्केल्टन, स्केल्टन, स्केल्टन का मतलब होता है कंकाल, स्केल्टन का मतलब होता है कंकाल। स्पेलिंग क्या होती है? टोन होता है टी ओ एन, तो यहाँ पे ए तो हटा हट जाएगा। Skeleton, S K E L E T O N, S K E, अरे एस के बाद ई लगा दिया, खत्म हो जाएगा। एस के ई एल ई होता है तो ये भी खत्म, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। S K E L E T O N, skeleton means कंकाल। आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर की ओर, कोलेबोरेट करना। कोलेबोरेट करना, देखो यहाँ पे मीनिंग आ गई है सात नंबर पे, कुछ डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग दिख रही है ना, कोरोबोरेट, कॉपरेट, चॉकलेट और कोलेबोरेट। इसमें आई थिंक एक मीनिंग आपकी राइट है, सेवन नंबर पे एक मीनिंग आपकी राइट है। कॉपरेट जो वर्ड होता है और कोलोबरेट जो वर्ड होता है, दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से सिमिलर मीनिंग मतलब बनाते हैं। सेवन पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। क्या होगा? C double O P E R A T E, बिल्कुल सही मीनिंग यहाँ पे लिखी हुई है कॉपरेट। और बाकी जो मीनिंग्स लिखी हुई है ना वो सभी की सभी गलत है, बाकी जो मीनिंग्स लिखी हुई है सभी की सभी गलत है। Cooperate, C double O P E R A T E, cooperate. Collaborate जो होता है वो कोलेबोरेशन होता है वर्ड, ठीक है, आपने सुना होगा इसे। इसकी जो मीनिंग होती है वो मैं बोलता हूँ, आप लिख लीजिएगा, C O double L A B O R A T E, collaborate. Chocolate word आप सभी ने सुना होगा, चॉकलेट वर्ड आप यही सेम यहाँ पे भी हो जाता है, ए और बी ये दोनों गलत लिखे हुए थे, सही करना। चॉकलेट का मीनिंग डिस्कस कर लेते हैं अगर नहीं पता है तो। Chocolate C H O, C H O होता है, C H O C O L A T E, chocolate.
अच्छा कोलगेट, अच्छा कोलोकेट लिए, चॉकलेट नहीं था यहाँ पे, आ, सोलो या फिर कोलो केट लिखा था, बट इससे हम लिखेंगे C H O L O C A T, means ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। राइट मीनिंग हमें बताना था, जो हमने देखा कि कॉपरेट, हमें पता था कि कॉपरेट राइट होता है, तो हमने यहाँ पे कॉपरेट पे क्लिक कर दिया और आगे बढ़ गए। सेवेंथ के बाद एट नंबर की ओर, सेवेंथ के बाद एट नंबर की ओर, एट का राइट आंसर क्या होगा? आपने पढ़ा होगा स्क्रिप्चर, इसका मतलब होता है स्क्रिप्चर, जो भी आप पढ़ते हो प्रोनाउंसिएशन वैसे स्क्रिप्चर ही होता है। इसका मतलब होता है धर्म विशेष कोई या फिर धार्मिक ग्रंथ। इसके स्पेलिंग होता है S C R I S C R I S C R I P T U R E, P T U R E. किस ऑप्शन में है यहाँ पे देख लेते हैं एट पे, S C R I P T U R E इसमें नहीं है, एस सी के लगा दिया इन्होंने तो S C R I P T U R E. Option number C देखो मैच कर रहा है अपनी इस मीनिंग से, S C R I P T U R I, option number C match कर रहा है। जो नाइन नंबर है ना बहुत बार पूछा हुआ एग्जाम में क्वेश्चन है, नाइन नंबर जो मीनिंग है ना बहुत बार एग्जाम्स में पूछी हुई है, कॉमेटी, ठीक है, कॉमेटी नाइन नंबर जो मीनिंग है एग्जाम्स में मतलब मोस्टली पूछी हुई क्वेश्चन है, मीनिंग है, इसे नोट डाउन कर लेना, सी ओ डबल एम। वैसे पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, जो भी टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हो जुड़ जाना। Online Education के नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। कॉमेटी की spelling C O double M I double T double E, C O double M I double T double E, committee, C O double M I double T double E committee होता है। आगे बढ़ते हैं नाइन के बाद टेन नंबर की ओर, नाइन के बाद टेन नंबर की ओर, टेन का क्या होगा राइट आंसर? ऑब्सेशन। ऑब्सेशन का मतलब होता है जुनून, जिसे बोलते हैं क्रेज, क्रेजीनेस। अच्छा एक इसका साइनोनिम भी होता है फैडिज्म, एफ ए, वैसे होते तो बहुत हैं लेकिन ये कुछ जरूरी है तो लिख लो, फैडिज्म ऑब्सेशन का टेन नंबर पे, ठीक है। और टेन का राइट आंसर, ऑब्सेशन की मीनिंग क्या होती है? O B S E double S I O N, obsession का मतलब होता है जुनून। कौन सा राइट आंसर होगा? O B S E S E double S I O N, ये नहीं होगा, O B S E double S I O N, यहाँ पे बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। Obsession O B S E double S I O N, obsession का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑब्सेशन का मतलब हो जाएगा, क्या होगा ऑब्सेशन का मतलब? जुनून, क्रेज, क्रेजीनेस, फैडिज्म। आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर की ओर। अब यहाँ पे इलेवन पे आपको in the following question there are four words in each question, find the word which is wrongly spelled. अब रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड को अपने को निकालना है, बाकी तीन वर्ड यहाँ पे सही लिखे हुए हैं। इलेवन नंबर पे अपने को ये चीज़ पता करनी है। देखो हॉरेबल मीन्स लाइक खतरनाक होता है, ठीक है, तो वो बिल्कुल सही सही वर्ड लिखे हुए हैं। बैरन मीन्स बंजर होता है, जिसका अपोजिट होता है फर्टाइल, उपजाऊ, ठीक है। अगला इनसिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट महत्वपूर्ण होता है, उसका अपोजिट यहाँ पे लिखा हुआ है, बिल्कुल सही मीनिंग लिखी हुई है। जो इफिशियंट है ना, ये गलत लिखा हुआ है यहाँ पे। इफिशियंट की मीनिंग जो होती है ई डबल एफ आई होता है, E double F I C I E N T होता है, ठीक है। इफिशियंट इलेवन नंबर, तो इसका मतलब क्या होता है? कुशल। इफिशियंट का मतलब कुशल, तो E double F I C I E N T efficient का मतलब होता है कुशल।
तो इलेवन का right answer option number A हो जाएगा। ट्वेल्व नंबर की ओर बढ़ते हैं। अच्छा, एक बात आप सभी को और शेयर कर देता हूँ, कोस्ट गार्ड एग्जाम के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट जरूर लगा लेना। उसके लिए परीक्षा app पे आपको Best Mock Test लगाने को मिल जाएंगे। एग्जाम रिलेवेंट हैं DB GD के लिए। होगा कि अगर ऑनलाइन मॉक टेस्ट आप लगा लोगे ना तो आपका जो रैंकिंग होगा, आपको अपना सुधार, आपका टाइमिंग मैनेज करना, ये सारी की सारी चीज़ें आप पहले से ही सीख जाओ तो तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। तो इसके लिए आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट जरूर लगा लेना। बाइक करते समय मॉक टेस्ट से कोड का ऑप्शन आता है, तो ये ONLINED50 यूज कर लेना, इससे आपको छूट मिल जाएगी। थोड़ी बारी नहीं, पचास परसेंट के, मतलब जो टेस्ट आपको तीन सौ रुपये में मिलता है वो एक सौ उनचास रुपये में टेस्ट मिलेगा, और एक सौ उनचास रुपये में बीस टेस्ट ऑनलाइन लगाने हैं आपको, ठीक है। तो इतना वैसे ऑफलाइन भी में भी नहीं मिलेगा, अगर आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट से कोई मंगाओगे तो ऑफलाइन में भी नहीं मिलेगा। तो डेफिनेटली आप वो चीज़ कर सकते हो। कोई क्वेरी आए तो कमेंट सेक्शन में मुझसे ज़रूर आस्क कर लेना, तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो वो यहाँ पे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट करो क्योंकि एग्जाम आपका क्लोज है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे ट्वेल्व नंबर की ओर। ट्वेल्व नंबर की ओर यहाँ पे ट्वेल्व पे क्या होगा, फिर से अपने को मतलब गलत मीनिंग बताना है। एडमायरेशन, एडमायर वर्ड से बना है, बिल्कुल सही लिखा हुआ एडमायरेशन लाइक किसी प्रशंसनीय बोल सकते हो। डिवोशन लाइक श्रद्धावान टाइप में, डिवोटेड वर्ड सुना होगा ना भाई, बिल्कुल डिवोटेड है किसी काम के प्रति, लाइक समर्पित है। एडल्टेशन और होमेज, होमेज वर्ड यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, H O M A G E होता है, ठीक है। होमेज मतलब क्या होता है, H O M A G E. Homage को आप बोलते हो ट्रिब्यूट, ठीक है, ट्रिब्यूटरी लाइक श्रद्धांजलि जिसे बोला जाता है। तो ट्वेल्व का right answer option number D हो जाएगा। Next question, prolong, conditional, obscure या कैसियस। देखो यहाँ पे कैसियस जो बोलते हो आप, तो इसका मतलब थर्टीन नंबर का जो राइट मीनिंग होगा वो होगा डी, ठीक है। कैसियस का मतलब होता है सचेत, ठीक है, कैसियस का मतलब होता है सचेत, सावधानी। स्पेलिंग जो होती है C A U T I O N S, ठीक है, क्वेश्चन जिसे बोलते हो आप, हाँ। तो इसका राइट मीनिंग क्या होगा, सचेत। और बाकी जो कंडीशनल हैं जिसे आप शर्त बोल सकते हो, ऑब्स्क्योर लाइक प्राप्त करना, प्रोलॉन्ग का मतलब पहले से ही लंबा टाइप में बोला जाता है। तो थर्टीन का ए ए बी सी बिल्कुल राइट मीनिंग्स थे और डी नंबर रॉन्ग मीनिंग दिया हुआ था, जो अपना राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे फोर्टीन नंबर अपने को फिर से गलत बताना है। वर्शिप बिल्कुल सही लिखा हुआ है, worshipped, W O R S H I double P E D, deterred D E T E double R E D, deterred meaning भी सही लिखा हुआ है, लेफ्ट मीनिंग भी सही लिखा हुआ है, ठीक है। मैं इनका मीनिंग भी आपको बता दूंगा, सो डोंट वरी। मरमर्ड यहाँ पे होता है बड़बड़ाना, मरमर्ड वर्ड लिखा हुआ है, मरमर्ड का मतलब होता है बड़बड़ाना। इसके M U R M U double R E D नहीं होता, M U R M U R E D होता है, एक आर यहाँ पे इन्होंने एक्स्ट्रा ऐड कर रखा है, तो कुछ इस तरह से यहाँ पे राइट आंसर आएगा फोर्टीन का, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेटर्ड का मतलब क्या होता है? विचलित। डेटर्ड का मतलब क्या होता है? विचलित। और भी कुछ मीनिंग्स दिए हुए हैं डेटर्ड के बाद, डेटर्ड के बाद और भी कुछ मीनिंग्स दिए हुए हैं। एक है लैप्ड। लैप्ड वर्शिप तो जानते हो पूजा से रिलेटेड होता है, और लैप्ड का मतलब होता है अपनी बातों में लाना, ठीक है, बातों में लाना, अपनी बातों में अट्रैक्ट करना, लैप्ड बोलते हैं उसे। इनेप्ट, एम्यूचर, अमेचर और ग्लोरीफाई और वैक्यूम। वैक्यूम वर्ड तो बिल्कुल जैसा लिखा है बिल्कुल सही लिखा है, इनेप्ट भी सही लिखा हुआ है। फिफ्टीन नंबर, इनेप्ट का मतलब होता है आयोग, वैक्यूम का मतलब होता है निर्वात, वैक्यूम का मतलब होता है निर्वात, ग्लोरीफाई लाइक शानदार होता है। यहाँ पे इमेचर वर्ड मैं हमेशा से बोलता आ रहा हूँ, उसका मतलब होता है शौकिया, तो ये मीनिंग यहाँ पे गलत लिखी हुई है। फिफ्टीन का टी ई यू आर होता है, ठीक है। आगे sixteen number, appraise, behaviour, maintenance, comment. Comment like begin होता है किसी काम को शुरू करना, कमांड नहीं है यहाँ पे। बिहेवियर लाइक आपका बिहेवियर कैसा है वहाँ पे, और अप्रेस लाइक होता है किसी की लाइक प्रशंसा करना, ठीक है, आंकना, किसी के बारे में जांचना, ऐसे बोल सकते हो अप्रेज। अप्रेजल वर्ड सुना है ना, ऐसे से बनता है, तो यहाँ पे अप्रेज हो जाएगा। मेंटेनेंस गलत लिखा हुआ है, मेंटेनेंस यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, ठीक है, तो M E N T A I, तो यहाँ पे आई तो है ही नहीं कहीं पे, तो गलत हो जाएगा। आगे फिर से आपको राइट बताना है यहाँ पे, मतलब रॉन्ग वाली मीनिंग फाइंड करना है। यूनिक, यूनिक से यूनिकली बन गया, बिल्कुल सही है। फॉर्चुनेट से फॉर्चुनेटली बन गया, बिल्कुल सही है। इंटरनल से इंटरनली बन गया, बिल्कुल सही है। इंटरनल होता है एन ए एल और एक एल वाई जोड़ के इंटरनली बन गया। लेकिन जो सेवनटीन पे कोल्ड लिखा है, कोल्ड लिखा है, इसका कोल्डली थोड़ी होता है, डबल डी लगा दिया ना, कोल्डली होता है लेकिन डबल डी थोड़ी लगेगा, डबल एल थोड़ी लगेगा, C O L D L Y होगा, ना कि डबल एल वाई होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सेवनटीन का। एटीन की ओर बढ़ते हैं। बेनिफिशियल सही लिखा हुआ लगता है, बी यानी बेनिफिशियल, एटीन नंबर बेनिफिशियल सही तो नहीं है, एफ आई होता है बेनिफिशियल, यहीं पे अपनी कोई एरर मिल गई। बेनिफिशियल। डिस्पाइस मतलब घृणा करना होता है, डिप्रेव मीन्स अलग करना होता है, डिप्रेव मीन्स अलग करना होता है, ठीक है। डिप्राइव, डिप्राइव और डिप्रेव, डिप्राइव का मतलब होता है अंकित करना, ठीक है, डिप्रेव। और रेगुलर मतलब क्या होता है, रेगुलर मतलब अक्सर, हमेशा। और बेनिफिशियल एटीन का ए हो जाएगा यहाँ पे, बेनिफिशियल एफ आई होता है। आगे nineteen number, narrator, overseer, licence, pretence, nineteen number, nineteen पे देखो यहाँ पे नाइनटीन नंबर पे जो मीनिंग दी हुई है, यहाँ पे एक मीनिंग है ओवरसीयर, ठीक है, यही यहाँ पे गलत दिया होगा। बाकी सारी सारी नरेटर वर्ड आपने सुना होगा, ठीक है, लिखने वाला लाइसेंस वर्ड सुना होगा, प्रीटेंस सुना होगा। Overseer S double S E A R नहीं होता, ओवरसीयर मतलब होता है O V E R S double E R, overseer, ठीक है, ओवरसीयर। नाइनटीन इसका मतलब क्या होता है, हो जाएगा अधिकांश, ठीक है, अधिकांश, इसका राइट मीनिंग क्या हो जाएगा, अधिकांश।
तो अधिकांश या फिर अधि मतलब ज़्यादा मात्रा में बोला जाता है ओवरसीयर, मतलब किसी चीज़ का ज़्यादा मात्रा में होना। तो 19 का right answer option number B हो जाएगा, मीनिंग यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। 20 नंबर सेपरेशन, सेपरेट वर्ड सुना है, क्लास सेपरेट कर दी जाएंगी, अलग कर दी जाएगी। S E P A R A T E separate, S E P A, अच्छा ये तो है ही नहीं तो यही गलत हो गया। बाकी आप चाहो तो कर सकते हो। सेरेनिटी वर्ड लिखा हुआ है, सेरेनिटी का मतलब होता है शांति, डिजर्शन, रिजॉइस मतलब आनंद से रिलेटेड होता है, डिजर्शन का मतलब होता है परित्याग करना, किसी को त्याग करना, सेपरेट मीन्स अलग करना। S E P A R T ही होता है ना, तो पी ई नहीं होता तो आप बोलो कि भैया बीस का ए नंबर लगा दो, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अब यहाँ पे क्या है, 21 to 40 find the correctly spelled word. अपने को केवल एक मीनिंग पता है करनी है, बस सही अगर आती है तो बस बिल्कुल सही है, ठीक है। यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है रिमिसेंट, रिमिसेंट मतलब कि अपनी जो याददाश्त होती है उसको ताज़ा करना। तो 21 का क्या होगा, 21 का राइट आंसर हो जाएगा option number A, reminiscent. S C E N T होता है, S C E N T होता है, S C E N T होता है, काम खत्म, केवल ऑप्शन नंबर ए पे होता है। रिमिनिसेंट रिमेन वर्ड से बना है, ठीक है। वैसे रिमेन अलग हो जाता है, रिमेन में शेष रिमाइंडर टाइप में बनता है, बट ये रिमिनिसेंट याद वाला है, ठीक है। तो 21 का A. 22 number emphatic, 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 T I C K मतलब कुछ भी। 22 नंबर, 22 नंबर स्पेलिंग इम्फेटिक की E M P H A, E M P H A T I C, T I C. Emphatic का मतलब पता है आपको, अच्छी बात है। एम्फेटिक का मतलब होता है जोरदार, तेजी से। तो E M P H A T I C, P H A हटाओ, E M P H A T I C, option number B बिल्कुल राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड नंबर की ओर। ट्वेंटी थर्ड नंबर क्या है, इपोलॉगी। इपोलॉगी इसका मतलब क्या होता है, इपोलॉगी लाइक उपसंहार करना, इपोलॉगी का मतलब उपसंहार करना। तो जैसे बोला है वैसे ही लिख दिया जाता है। E P I L O G U E मिला लेते हैं, E P I L O G U E है, ये यू तो है ही नहीं यहाँ पे, ई पी आई होता है ना, डबल पी लगा दिया, E P I L O G U E इसमें भी नहीं है, तो बस ऑप्शन नंबर ए ही बचा, ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन नंबर ए। इपोलॉगी का मतलब होता है उपसंहार। ये वर्ड आपने मतलब पहले प्रीवियस सेशन में मैंने बहुत बार करा है। मैस्केर मतलब होता है हत्यारा टाइप में, M A M A double S A C R E, massacre मतलब हत्यारा, M A double S A C R E, M A double S A, तो ये तो डबल एस सी आर ई होता है, सी आर ई ये नहीं होगा, एम ए होता है, एम ए डबल एस होता है, M A double S A C R E, option number D बिल्कुल राइट हो गया, ठीक है। समझ में आ रहे हैं ना। आगे बढ़ते हैं, ऑप्रेस्ड वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव नंबर पे, ऑप्रेस्ड वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव पे। यहाँ पे ऑप्रेस्ड का मीनिंग क्या होता है, ऑप्रेस्ड का मीनिंग क्या होता है, किसी को लाइक उत्पीड़ित करना, प्रभावित करना, लाइक उत्पीड़ित करना किसी चीज़, किसी को प्रताड़ना करना, प्रताड़ित करना, उत्पीड़ित वही होता है। ट्वेंटी फाइव नंबर उत्पीड़ित, ठीक है। तो इसका राइट मीनिंग क्या होता है? ऑप्रेस्ड, जैसे बोला जाता है वैसे oppressed, O double P R E double S E D, match करा लो। ओ डबल पी होता है हटाओ, O double P R E double S होता है ये भी हटाओ, ओ डबल पी ये भी हटा दो, O double P R E double S E D, C number बिल्कुल राइट हो गया। ऑप्रेस्ड लाइक किसी को पीड़ित करना होता है, ठीक है। अगला माउंटेनियर, पर्वतारोही आपने सुना होगा, माउंटेनियर, माउंटेनियर, माउंटेन लिख के माउंटेनियर बनाया जाता है। Twenty six number, twenty six number mountaineer, N double E R होता है, एन डबल ई आर होता है, नियर, माउंटेनियर, ठीक है, नियर माउंटेनियर। यहाँ पे एन डबल ई आर आ रहा है, एन डबल ई आर नहीं आ रहा है, एन डबल ई आर नहीं आ रहा है, एन डबल ई आर नहीं आ रहा है। सी नंबर बिल्कुल राइट हो गया। माउंटेन की स्पेलिंग भी काफ़ी मैं गलत लिख रखा है, देखो यही गलत लिखा, माउंटेन की स्पेलिंग ही नहीं सही है यहाँ पे, यहाँ पे माउंटेन की स्पेलिंग ही नहीं सही है, ये तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाता है। इन दोनों में गेम था, नियर होता माउंटेनियर, एन डबल ई आर, तो ट्वेंटी सिक्स का सी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा। Twenty seven number ineffectual, twenty seven number ineffectual, ineffectual का मतलब क्या होता है? इनएफेक्चुअल का ट्वेंटी सेवन पे उसका मतलब होता है अप्रभावी, इनएफेक्चुअल का मतलब होता है अप्रभावी, जैसे बोला जाता है बिल्कुल उसी तरह ineffectual, ineffectual, E double F E C T U A L, ineffectual का मतलब होता है अप्रभावी, जिस पे कोई प्रभाव ना पड़े, ठीक है, इफेक्ट वर्ड मान सकते हो। तो E double E N E double F, E N E double F नहीं है, E N E double F नहीं है, ई एन ई आई लगा दिया इन्होंने तो गलत हो गया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। I N E double F E C T U A L, ineffectual मतलब अप्रभावित। Twenty eight number privilege, twenty eight number privilege, twenty eight का राइट आंसर क्या होगा? ट्वेंटी एट का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। प्रिविलेज का मतलब होता है विशेषाधिकार, प्रिविलेज का मतलब विशेषाधिकार होता है, और स्पेलिंग बिल्कुल राइट लिखी हुई है, P R I V I L E G E, privilege का मतलब होता है विशेषाधिकार। अगला question twenty nine number contemptible, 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 वैसे कॉन्टेम्पटेबल होता ही नहीं है, ट्वेंटी नाइन पे कॉन्टेम्पटेबल होता ही नहीं है, कॉन्टेम्पटेबल होता है, कॉन्टेम्पटेबल होता है, कॉन्टेम्पटेबल। ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर क्या होता है? इसका मतलब पता है घिनौना, गंदा, बेकार होता है, ठीक है। तो इसका राइट मीनिंग जो होता है वो होता है C O N T E M P T I B L E, contemptible, C O N T E M P T I B L E, P T I B L E होता है, P T I B L E, B L E होता है, P T I B L E ये हो सकता है, P T I B L E ये भी हो सकता है और ये नहीं होगा। आगे देख सकते हैं contemptible, P T I B L E, option number B और सी आई थिंक दोनों के दोनों सेम दे रखे हैं, नहीं नहीं यहाँ पे ए है, यहाँ पे ई है, तो अपन ई वाला राइट होगा ना, तो ट्वेंटी नाइन का सी नंबर राइट हो जाएगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, थर्टी इफ्लोरोसीन, इफ्लोरे, इफ्लोरेसिन, इफ्लोरेसेंस का मतलब क्या होता है थर्टी नंबर पे? इफ्लोरेसिन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी चीज़ का फूल जाना, इसका मतलब होता है किसी चीज़ का फूल जाना। तो थर्टी का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। मीनिंग को नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत कम लोगों के मीनिंग आ रही होगी। E double F L O R E S C E N E, efflorescence का मतलब क्या होगा? किसी चीज़ का फूल जाना, ठीक है, फूलना, इफ्लोरेसिन होता है। आगे बढ़ते हैं, रेफरी, ऑफस्प्रिंग, इनएक्सप्लिकेबल और एक्सटर्मिनेट। थर्टी वन बताना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तीन राइट हैं, एक रॉन्ग है, या फिर एक राइट है तीन रॉन्ग है, और उसका इसका आंसर थर्टी वन का यहाँ पे मुझे कमेंट सेक्शन में आप शेयर करोगे। थर्टी टू नंबर यहाँ पे डिस्कस करता हूँ मैं, फ्रीमिंग, बर्निंग, फ्राइंग, रनिंग। यहाँ पे एक चीज़ देखा आपने, फ्राइंग या पे या देखते ही पता चला है frying F R Y I N G होता है, रनिंग या R U double N I N G होता है, मतलब दो गलत है, एक कोई मीनिंग सही है। बर्निंग आपने देखते ही सही किया कि B U R N I N G बिल्कुल सही लिखा हुआ है, लेकिन फ्रीमिंग नहीं होता, F R I double M I N G होता है, running R U double N I N G होता है, frying F R Y I N G होता है। यहाँ पे बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे साइकोलॉजिक क्या लिखा है, psychological, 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 P S Y simple सी बात होती है, आपको पता है ना, पी आपका साइलेंट होता है, तो यस वाला गलत कर दोगे, यस वाला गलत कर दोगे, ठीक है। अब P S Y C H O तो के क्यों लगा दिया, साइकोलॉजिकल जैसे फिर बोला जाता है वैसे ही तो होता है, बी नंबर। आगे बढ़ते हैं थर्टी फोर नंबर, वल्नरेबल, वल्नरेबल का मतलब क्या होता है थर्टी फोर नंबर, ये मीनिंग बहुत बार, मतलब पाँच छः बार जब जितने भी सेशंस मैंने हर एक सेशन में ये मीनिंग आई है थर्टी फोर नंबर पे। वल्नरेबल का मतलब क्या होता है थर्टी फोर नंबर पे, चपेट में लेना, अपनी बातों में अट्रैक्ट करना। थर्टी फोर का इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट मीनिंग होगा V U L N E R A B A L E, ठीक है। तो वी यू वी यू होगा, ये हटाओ, डी हटाओ, वी यू एल एन ई होता है, एन ई होता है, N E R A B L E, option number thirty four का बी बिल्कुल राइट है। थर्टी फाइव नंबर पैलेट, ठीक है, पैलेट या प्लेट जो भी आप बोलते हो, प्लेट पी एल टी ही होता है, वो नहीं, पैलेट वर्ड है यहाँ पे। थर्टी फाइव नंबर पैलेट का मतलब क्या होता है, उसे मतलब तालू सुना है आपने, तालू, तालू लाइक होता है किसी झुकाव टाइप में, तराजू वर्ड से वर्ड बना है palate, P A L A T E होता है, P A L A T E, P A L A T E, ये हटाओ, P A L A T E, option number C बिल्कुल राइट है, P A L A T E. Next है थर्टी सिक्स नंबर, फिर से आई थिंक इसमें से सही बताना है, क्योंकि truly word E L Y होता ही नहीं है ट्रूअली में, T R U L Y होता है ट्रूअली में, faithfully F U double L Y होता है फेथफुली में, sincerely, sincerely like like sincerely से अच्छी तरह से मान लो, भवदी हिंदी मीनिंग होता है हिंदी में, sincerely S I N C E R E L Y, sincerely बिल्कुल सही दिया हुआ है यहाँ पे।
Sincerely बिल्कुल सही मीनिंग दिया और थर्टी सिक्स का बी नंबर। बाकी एफेक्शनेटली भी वर्ड यहाँ पे एफेक्शन से जो बना है गलत लिखा हुआ है, तो यहाँ पे थर्टी सिक्स का बी हो जाएगा। Thirty seven number perverted, perverted, perverted मतलब होता है अलग करना, डिप्राइवर्ट में, ठीक है। थर्टी सेवन का परवर्टेड मतलब अलग करना, विकृत हिंदी होता है विकृत। इसका मीनिंग क्या होता है, पी ई आर जैसे बोला जाता है बिल्कुल वैसे ही लिख दो, perverted, V E R T E D, perverted. तो ये परवर्टेड पी ई आर ये नहीं होगा, ए लिख रखा है, परवर्टेड वी ई होता है, वी ई होता है, option number A. Thirty eight number कोई एक मीनिंग राइट है, थर्टी एट पे कोई एक मीनिंग राइट है क्या? देखो डीथरिंग, डीथरिंग का मतलब क्या होता है थर्टी एट नंबर पे कटौती करना। डीथरिंग का मतलब होता है कटौती करना, स्पेलिंग होती है D I T H E R I N G. Dithering का मतलब होता है कटौती करना, D I T H E R I N G, dithering का मतलब होता है कटौती करना। तो कौन सी मीनिंग होगी, डी I T H E होता है केवल, डी I D I होता है, डी आई होता है, option number C, D I T H E R I N G. आगे देखो एक बात और बता देता हूँ भाई, मॉक टेस्ट जरूर लगाते रहना, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक लगाओगे ना तो आप टाइम मैनेज करना, नहीं तो जीडी सेक्शन में देखते रह जाओगे, आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। कंपोजर, कंपोजर लाइक मानसिक संतुलन होता है, कंपोजर मतलब मानसिक संतुलन होता है, और इसका right answer option number A ही हो जाएगा, सही लिखा, बहुत वर्ड आप सभी ने सुना होगा। C O M P U S E R E जैसे बोला जाता है वैसे ही लिख दिया जाता है, P O S U R E जैसे बोला जाता है वैसे लिख दिया जाता है composer. Forty number consensus, consensus, consensus का मतलब क्या होता है, सहमति, किसी बात में एग्री करना। तो जो meaning consensus, C O N S E, consensus, S E N S U S, match कर लेते हैं, S E N S U S, S E होगा ना, डबल एस थोड़ी, कॉन्सेंसस एस ई, तो डबल एस थोड़ी आएगा, सिंगल एस आएगा। कॉन्सेंसस एस यू एस ये भी नहीं होगा, और यहाँ पे consensus C O N S U S, consensus बिल्कुल राइट मीनिंग हो जाएगा फोर्टी। तो जैसे भी लगे हो सेशन के क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं आया हो तो कोई बात नहीं। वीडियो देखने के लिए thank you so much, must share with your friends. Jai Hind and all the best.